हेलो डोस्तो आप सभी को हमारे इस वीडियो में पहुत-पहुत स्वागत दोस्तो मैं सिवाम अपने यूर्ट चनल टेक्निकल सिवाम पे स्वागत करता हूँ दोस्तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो अपने मुबाइल फोन के अंदर अपस नाम setting ओपन करते हो वहाँ प्या आपको एक setting देखने को मिल जाती है डवल अपस एक setting देखने को मिल जाती है इस setting से क्या होता है और dual apps setting कैसे यूज करते हैं और इस setting से आपके mobile phone के अंदर क्या परिवर्तन परता है वो ही मैं आपको पूरा details में बताने वाला हूँ तो चलो तो आज का वीडियो करेते हैं start वीडियो start करने से पहले हमारी एक छोटिस request है वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करें चैनल पर पहली वारा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon on करने अब यहां पर आपको करने क्या है अपने mobile phone के अंदर आपको यहां पर setting open कर अपको इस पर click करना है इस पर click करने कंगा यहाँ पर आपके सारे के सारे application आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं और हो क्यब ही मैं आपको बताने वाला हूं तो अगर आप यहां पे किसी भी अप्लिकेशन को इनेवल कर देता हूं जैसे मैंने यहां पे WhatsApp को इनेवल कर दिया है तो दो तो क्या होगा कि आपके Home Screen पर यहां पर एक WhatsApp डूब्लिकेड वाटसब जैसा यहां पे आपको दिखने को मिल दोगा मैं यहां से फिर से इनेवल कर देता हूं मैं यहां से इनेवल कर देता हूं हमारे Icon Add to Home Screen हमारे Home Screen पर हमारा एक WhatsApp और आ चुका है जैसे मैं इसे कट कर देता हूं कट करने के बाद यहां पर आपको देखने को मिलेगा हमारा यहां पर यह वाटसप रहा और हमारा एक यह वाटसप रहा और यह हमारा यह वाटसप है तो यहां पर अपने मुबाइल फोन के अंदर इस सेटिंग के महद्यम से अपने मुबाइल फोन के अंदर वाटसप यह वा आप सकते हो जैसा यहां पे आपका यह आपने मोओाल नंबर से अग्री एंडscale कर लेना है उसे आप लॉगिन कर लेना है और यहाँ पे आप आसानी से आप दो वार्णिस अपने एक मॉबाईल फोन के अंदर चला सकते हो, अलग अलग नमबरों से, आप एक नमबर से दो बाट साप नहीं चला सकते हो, यानि कि यहाँ पे login नहीं कर सकते हो, तो ऐसे अपने mobile phone के अंदर इस setting को use करते हैं, और इस setting से यही होता है कि किसी भी application को आप double कर सकते हो, और उसे double तरीके से use कर सकते हो, जैसा यहाँ पे आपको बहुत सरा application देखने को मिल जाता है जो आपके mobile phone के अंदर रहता है तो ऐसे आप यहाँ पे इस setting को use कर सकते हो, तो मिलते हैं next video में इस video के लिए इतना ही, video पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्वाद